Hello friends, welcome to my channel. इस वीडियो में मैं इंडिया के लेक्स के लगभग 60 क्वेश्चंस लेके आया हूं, जो कि आपके प्रीवियस एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं और आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड. तो क्वेश्चन नंबर वन हम देखते हैं, which is the largest fresh water lake of India. India का सबसे जो बड़ा फ्रेश वाटर लेक जो है वो कौन सा लेक है? तो ये आपका कौन सा है? उलर लेक है। और ये उलर लेक कहाँ पे सिचुएटेड है? जे में। और जे भी क्या है? यूनियन टेरिटरी है। और ये क्वेश्चन जो है आपका SSC सीजीएल में 2016 में जो है ये पूछा गया है, तो ये काफ़ी जो है इंपॉर्टेंट है। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं हम, the famous lagoon lake of India is. जो फेमस लैगून लेक है इंडिया का वो कौन सा है? तो ये है चिल्का लेक। और ये कहाँ पे है? ये आपका उड़ीसा में है। लैगून क्या होता है? तो लैगून क्या है कि एक लेक होता है सॉल्ट वाटर का, जो कि सेपरेट होता है किससे? सैंड या रॉक से। तो इस फिगर में देखिए आप कि ये आपका एक लेक है और ये जो है ओशियन और सी से कैसे सेपरेटेड है? रॉक से सेपरेटेड है। तो इसे ही हम क्या कहते हैं? लगून कहते हैं। तो चिल्का लेक जो है वो आपका एक लेगून लेक है इंडिया का। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं हम, where is Pangong lake located. Pangong lake जो है वो कहाँ पे लोकेटेड है? तो ये आपका लद्दाख में लोकेटेड है। लद्दाख भी क्या है? यूनियन टेरिटरी है। क्वेश्चन नंबर फोर हम देखते हैं, which is the largest saline water lake in India. Saline water lake कौन सा है इंडिया का? तो ये भी आपका कौन सा है? चिल्का लेक है। और ये कहाँ पे है? उड़ीसा में है। मैंने जस्ट अभी आपको बताया ना कि लेगून जो होता है सॉल्ट वाटर लेक होता है, that is separated by sea by sand और रॉक। तो जो सबसे बड़ा जो है आपका नमकीन पानी का जो झील है वो कौन सा है? चिल्का लेक है। क्वेश्चन नंबर फाइव हम देखते हैं, which is the longest lake in India. Longest lake India का कौन सा है? तो ये है आपका वेम्बनाड लेक और ये कहाँ पे है? ये केरला में है। ये सबसे लॉन्गेस्ट है। और सबसे लार्जेस्ट लेक कौन है? तो फ्रेश वाटर का उलर लेक है और आपका सलाइन वाटर का जो है वो चिल्का लेक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स हम देखते हैं, which is the highest lake in India. India का जो है हाईएस्ट लेक कौन सा है? हाईएस्ट मतलब जो सबसे ज्यादा एलिवेशन पे जो है सिचुएटेड है, तो वो कौन सा लेक है? तो चोलामू लेक है। और ये कहाँ पे है चोलामू लेक? ये है सिक्किम में। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं हम, where is Rabindra Sarovar lake. Rabindra Sarovar lake कहाँ पे सिचुएटेड है? तो ये आपका वेस्ट बंगाल में सिचुएटेड है, कोलकाता में। इसे याद आप कैसे रखिएगा? रविंद्रनाथ टैगोर है ना, उन्हीं के नाम पे ये रविंद्र सरोवर लेक है। और रविंद्रनाथ टैगोर जो है वो कहाँ से एसोसिएटेड थे? वेस्ट बंगाल से एसोसिएटेड थे। क्वेश्चन नंबर एट हम देखते हैं, where is Loktak lake located. Loktak जो झील है वो कहाँ पे लोकेटेड है? तो ये आपका मणिपुर में लोकेटेड है। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी एग्जाम्स में पूछे भी जा चुके हैं। और इसको ट्रिक से आप कैसे याद कर सकते हैं? तो ऐसे याद रखिएगा, लो लो है ना ये, लो और इधर आपका है मनी, मनी मतलब पैसा, तो लो मनी। तो इससे आप याद रखिएगा तो कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर नाइन हम देखते हैं कि कौन सा ऐसा लेक है जो मेघालय में है। तो मेघालय में कौन सा लेक है आपका? उमियम लेक है, ठीक, मेघालय में। क्वेश्चन नंबर टेन हम देखते हैं, where is lake Tsomgo situated. Tsomgo lake जो है वो कहाँ पे है? तो ये भी आपका सिक्किम में है। क्वेश्चन नंबर इलेवन हम देखते हैं, रोपर लेक जो है वो कहाँ पे सिचुएटेड है? तो ये पंजाब में सिचुएटेड है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हम देखते हैं, सांभर लेक। सांभर लेक जो है वो कहाँ, किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो ये आपका राजस्थान में सिचुएटेड है सांभर लेक। क्वेश्चन नंबर थर्टीन हम देखते हैं, कोलेरू लेक जो है वो कहाँ पे सिचुएटेड है? तो कोलेरू लेक जो है आपका आंध्र प्रदेश में सिचुएटेड है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं हम, which lake share its location between Andhra Pradesh and Tamil Nadu. कौन सा ऐसा लेक है जो अपना जो लोकेशन है वो शेयर करता है आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बीच में? तो ये है आपका पुलिकट लेक और ये SSC सीजीएल 2017 में पूछा जा चुका है और ये जो है आपका काफी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हम देखते हैं, which lake is situated on the west coast of India. कौन सा ऐसा लेक है जो वेस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया में सिचुएटेड है? तो ये है अष्टमुदी लेक और ये कहाँ पे है अष्टमुदी लेक? आपका केरला में है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन हम देखते हैं, Keibul Lamjao national park is situated in which lake. ये किस लेक में सिचुएटेड है? तो ये आपका लोकटक जो है लेक में सिचुएटेड है। लोकटक मतलब लो मनी, मणिपुर में सिचुएटेड है लोकटक लेक। और ये जो नेशनल पार्क है ये only floating park in the world है, ये फ्लोटिंग पार्क है और ये पूरे वर्ल्ड में जो है एक ही ऐसा पार्क है जो फ्लोटिंग है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसे भी ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन हम देखते हैं, which city is known as lake district of India. कौन सा सिटी है जो लेक डिस्ट्रिक्ट है इंडिया का? तो ये है आपका नैनीताल। नैनीताल जो है ये कहाँ पे है आपका? उत्तराखंड में है। क्वेश्चन नंबर एटीन हम देखते हैं, which lake is known as mystery lake. कौन सा ऐसा लेक है जिसे हम मिस्ट्री लेक कहते हैं, मतलब रहस्यमय। तो ये है आपका रूपकुंड लेक और ये रूपकुंड लेक जो कहाँ पे सिचुएटेड है? ये उत्तराखंड में सिचुएटेड है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन हम देखते हैं, फुलहर लेक। फुलहर लेक जो है किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो ये फुलहर लेक आपका उत्तर प्रदेश में सिचुएटेड है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं, नक्की लेक। नक्की लेक जो है किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो ये आपका राजस्थान स्टेट में सिचुएटेड है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन हम देखते हैं, पुष्कर लेक जो है वो किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो पुष्कर लेक आपका राजस्थान में सिचुएटेड है और राजस्थान में ये कहाँ पे है? अजमेर डिस्ट्रिक्ट में है राजस्थान के। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू हम देखते हैं, लोनार लेक जो है ये कहाँ पे सिचुएटेड है? ये आपका महाराष्ट्र में सिचुएटेड है। अभी न्यूज में था कि जो लोनार लेक का पानी है वो क्या हो गया था? पिंक हो गया था। और ये जो पिंक हो गया था वो कुछ एल्गे और माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से ये जो है पानी इसका पिंक हो गया था। तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री हम देखते हैं, which lake is known as Srinagar jewel. कौन सा ऐसा लेक है जिसे श्रीनगर का ज्वेल कहते हैं? तो ये है आपका डल लेक और डल लेक कहाँ है? जे एंड के में है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर हम देखते हैं, Nal Sarovar lake is situated in which state? Nal Sarovar lake किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो ये आपका गुजरात में सिचुएटेड है। नाल जो है ना वो एक वहाँ पे शहर भी है गुजरात में, तो इसीलिए जो है नाल, नाल से याद रखिएगा आप गुजरात। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव हम देखते हैं, भीमताल लेक जो है वो किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो ये आपका उत्तराखंड में सिचुएटेड है। और इसकी खास बात है कि ये सी शेप्ड का लेक है, मतलब सी इस तरह दिखता है, सी तरह का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स देखते हैं हम, सूरज कुंड लेक जो है वो किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो ये आपका सूरज कुंड हरियाणा में सिचुएटेड है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन हम देखते हैं, गडीसर लेक जो है वो किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो ये आपका राजस्थान में सिचुएटेड है और राजस्थान में कहाँ पे है ये? जैसलमेर में है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट हम देखते हैं, मानसबल लेक जो है is located in which state और यूनियन टेरिटरी? किस स्टेट और यूनियन टेरिटरी में है मानसबल लेक? तो ये आपका जे एंड के में है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखते हैं हम, वेरीनाग, अनंतनाग, नगीना, शेषनाग, ये जितने भी लेक्स हैं वो किस स्टेट या यूनियन टेरिटरी में है? तो ये सारे जम्मू एंड कश्मीर में है। ठीक, अब ध्यान रखिएगा कि सब में नाग है, नाग, नाग, यहाँ भी देखिए नगीना में नाग, शेषनाग, तो जितने भी नाग टाइप के आपके जो लेक्स आएंगे तो उसमें आप जम्मू एंड कश्मीर जो है टिक कीजिएगा। और उसी तरह आपका जिसमें ताल आएगा वो लगभग जो है ताल वाले सारे उत्तराखंड में है, लगभग एक दो जो है वो हिमाचल में है। तो हिमाचल में दो हैं, एक चंदर ताल और दूसरा आपका सूरज ताल। ये जो दो हैं ये लेक जो है हिमाचल प्रदेश में है और लगभग जो ताल वाले हैं वो लगभग उत्तराखंड में ही है। इससे आपको एक रफ आइडिया लग जाएगा कि ये जो लेक्स हैं वो कहाँ पे सिचुएटेड हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी हम देखते हैं, सो मोरोरी लेक जो है वो किस स्टेट या यूनियन टेरिटरी में सिचुएटेड है? तो ये आपका लद्दाख यूनियन टेरिटरी में जो है ये सिचुएटेड है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखते हैं, सुखना लेक। ठीक, सुखना लेक कहाँ पे सिचुएटेड है, किस स्टेट या यूनियन टेरिटरी में? तो ये आपका चंडीगढ़ में सिचुएटेड है और ये काफ़ी जो है इंपॉर्टेंट भी है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखते हैं हम, गंगाबल लेक जो है किस स्टेट या यूनियन टेरिटरी में है? तो ये आपका जे एंड के में सिचुएटेड है, Gangabal. Question number thirty three हम देखते हैं, राजसमंद झील जो है लेक वो किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो ये राजस्थान में सिचुएटेड है। इसको ऐसे ध्यान रखिएगा कि देखिए राज, राज से स्टार्ट हो रहा है ना, और ये राजस्थान भी राज, राज राज मिल गया एक साथ, तो राजस्थान याद रखिएगा इससे, Rajsamand Rajasthan. Question number thirty four हम देखते हैं, डूनकसर लेक जो है वो कहाँ किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो ये आपका राजस्थान स्टेट में सिचुएटेड है। इसको कैसे ध्यान रखिएगा, तो देखिए लू है ना, एल यू लू, तो राजस्थान में जब गर्मी होती है तो वहाँ पे क्या होता है, लू चलती है। इस तरह से ध्यान रखिएगा तो आपको ध्यान रहेगा।
क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव हम देखते हैं, फतेह सागर लेक। फतेह सागर लेक कहाँ पे है सिचुएटेड, किस स्टेट में? तो ये आपका राजस्थान में सिचुएटेड है और राजस्थान में भी कहाँ पे है ये? उदयपुर में है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स हम देखते हैं, भृगु लेक जो है वो कहाँ पे सिचुएटेड है, किस स्टेट में? तो ये हिमाचल प्रदेश में सिचुएटेड है Bhrigu lake. Question number thirty seven हम देखते हैं, मचयाल लेक जो है वो किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो ये आपका हिमाचल प्रदेश में सिचुएटेड है Machail lake. Question number thirty eight हम देखते हैं, रेणुका लेक। रेणुका लेक कहाँ पे सिचुएटेड है, किस स्टेट में? तो ये आपका हिमाचल प्रदेश में सिचुएटेड है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन हम देखते हैं, सूरज ताल लेक जो है वो किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो सूरज ताल लेक जो आपका है हिमाचल प्रदेश में सिचुएटेड है। मैंने आपको भी बताया था कि सूरज ताल और आपका चंदर ताल, ये जो है ताल वाले, ये आपका एचपी में है, हिमाचल प्रदेश में है। और मैक्सिमम ताल वाले जो हैं वो कहाँ पे हैं? उत्तराखंड में। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन हम देखते हैं और ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, हुसैन सागर लेक। हुसैन सागर लेक जो है वो किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो ये तेलंगाना में सिचुएटेड है और कहाँ पे? हैदराबाद में। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन हम देखते हैं, सलीम अली लेक, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, is located in which state, किस स्टेट में ये लोकेटेड है? तो ये आपका महाराष्ट्र में लोकेटेड है, ठीक। और ये जो सलीम अली है वो एक ऑर्निथोलॉजिस्ट है। ऑर्निथोलॉजिस्ट कौन होते हैं? जो बर्ड्स के बारे में पढ़ते हैं। और सलीम अली को जो है बर्ड मैन ऑफ इंडिया भी कहते हैं। तो ये इन्हीं के नाम पे जो है ये सलीम अली लेक जो है, है और ये कहाँ पे है? महाराष्ट्र में सिचुएटेड है। तो ये जो है काफी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। क्वेश्चन नंबर 42 हम देखते हैं, कन्वर लेक जो है वो कहाँ पे किस स्टेट में लोकेटेड है? तो ये आपका बिहार में लोकेटेड है। और ये जो है एशिया की जो है largest fresh water oxbow lake है। तो ये ध्यान रखिएगा कि एशिया की जो सबसे largest fresh water oxbow lake है वो कौन सी है? कन्वर लेक है। और कन्वर लेक कहाँ सिचुएटेड है? आपका बिहार में सिचुएटेड है। क्वेश्चन नंबर 43 हम देखते हैं, भोजताल लेक जो है वो किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो ये आपका मध्य प्रदेश में सिचुएटेड है। क्वेश्चन नंबर 44 देखते हैं, चंद्रताल लेक जो है वो किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो चंद्रताल लेक आपका हिमाचल प्रदेश में सिचुएटेड है। चंद्रताल और सूरज ताल, मतलब चंदा और सूरज, ऐसे भी ध्यान रखिएगा। तो ठीक ना, ये दोनों हिमाचल प्रदेश में सिचुएटेड हैं। क्वेश्चन नंबर 45 हम देखते हैं, देवताल, खुरपाताल, सात ताल, राक्षस ताल, माला ताल, जो इतने लेक्स हैं ये कहाँ पे सिचुएटेड है? उत्तराखंड में सिचुएटेड है। मैंने बता ही दिया था कि जितने ताल वाले हैं लगभग जो है वो उत्तराखंड में है, एक्सेप्ट सूरज और चंदा।
Question number forty six, Jaisamand lake जो है वो किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो ये आपका राजस्थान में सिचुएटेड है Jaisamand lake. Question number forty seven हम देखते हैं, अन्ना सागर लेक जो है वो किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो अन्ना सागर लेक जो आपका है वो राजस्थान में सिचुएटेड है। क्वेश्चन नंबर 48 देखते हैं, रंग सागर लेक जो है वो किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो ये आपका राजस्थान में सिचुएटेड है। तो इसमें थोड़ा ट्रिक देख लीजिए कि ये सागर सागर ये सब कहाँ पे है आपके? राजस्थान में ही सिचुएटेड है। क्वेश्चन नंबर 49 देखते हैं हम, बेलांदूर लेक जो है वो किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो ये आपका कर्नाटका में सिचुएटेड है बेलांदूर लेक। क्वेश्चन नंबर 50 हम देखते हैं, उनकल लेक जो है वो किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो उनकल लेक जो है आपका कर्नाटका में सिचुएटेड है। क्वेश्चन नंबर 51 देखते हैं हम, कुकाराहली लेक जो है वो किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो ये आपका कर्नाटका में सिचुएटेड है। क्वेश्चन नंबर 52 हम देखते हैं, कावेरी भीमेश्वर लेक जो है ये किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो ये आपका कर्नाटका स्टेट में जो है सिचुएटेड है। क्वेश्चन नंबर 53 हम देखते हैं, पूनामदा लेक जो है वो किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो वो आपका केरला में सिचुएटेड है। क्वेश्चन नंबर 54 हम देखते हैं, नागार्जुना सागर लेक ये जो है किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो ये आपका तेलंगाना में सिचुएटेड है Nagarjuna Sagar lake. Question number 55 हम देखते हैं, पोवाई लेक जो है वो किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो ये आपका महाराष्ट्र स्टेट में सिचुएटेड है पोवाई लेक। इसको ट्रिक से कैसे याद रखिएगा? तो पोहा जो है ना, पोहा जो है सबसे ज़्यादा कहाँ पे मिलता है? महाराष्ट्र में मिलता है, तो इससे इसको ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 56 हम देखते हैं, थोर लेक जो है वो कहाँ पे किस स्टेट में सिचुएटेड है? तो वो आपका गुजरात में सिचुएटेड है। क्वेश्चन नंबर 57 हम देखते हैं, वस्त्रपुर जो लेक है is located in which state, किस स्टेट में लोकेटेड है वस्त्रपुर लेक? तो ये आपका उत्तर प्रदेश में लोकेटेड है और ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 58 हम देखते हैं, कांजिया लेक जो है वो किस स्टेट में लोकेटेड है? तो ये आपका उड़ीसा में लोकेटेड है कांजिया। क्वेश्चन नंबर 59 हम देखते हैं, अंशुपा लेक जो है वो किस स्टेट में लोकेटेड है? तो ये इंडिया के उड़ीसा स्टेट में लोकेटेड है, Orissa, O D I S H A. Last question और क्वेश्चन नंबर 60 हम देखते हैं, नाल सरोवर लेक। नाल सरोवर लेक जो है किस स्टेट में लोकेटेड है? तो ये आपका गुजरात में लोकेटेड है। तो होप आपको सारे क्वेश्चंस क्लियर हो गए होंगे और LAKES OF INDIA के जो ये 60 क्वेश्चन थे वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे और इससे बाहर जो है एग्जाम्स में क्वेश्चन नहीं देखने को आपको मिलेंगे। तो इस वीडियो को एक से दो बार देखें और इसको प्रैक्टिस करें and best of luck for your coming examination. तो होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। If you like my video please like, share and subscribe to my channel. Thank you.